नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सात सौ अट्ठासी श्रमिकों में 27.7 प्रतिशत ही झारखंडी। सरकार निजी क्षेत्र में काम करने वाले Jharkhand के निवासियों का आंकड़ा जुटा रही है। राज्य में निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों के नियोजन संबंधी बिल पास होने के बाद कंपनियों को श्रम विभाग के पोर्टल में इससे संबंधित जानकारी देनी है। इसमें नियोक्ता यानी कंपनियों को उनके संस्थान में चालीस हज़ार से कम वेतन पर काम करने वाले श्रमिकों का पूरा ब्यौरा और पता देना है। बता दें 27 मार्च को श्रम विभाग के पोर्टल में दर्ज आंकड़े के मुताबिक 27.7 प्रतिशत ही Jharkhand निवासी निजी कंपनियों में काम कर रहे हैं। फिलहाल अलग अलग जिलों में मामूली सूचना पोर्टल पर डाले जा रहे हैं। बता दें आंकड़े के अनुसार राज्य के अलग अलग जिलों में निजी क्षेत्र में कार्यरत श्रमिकों के संबंध में जो जानकारी दी गई है उसमें कुल सात सौ अट्ठासी श्रमिकों का ब्यौरा है। इसमें 205 Jharkhand के निवासी हैं। हालांकि पोर्टल में इससे संबंधित आंकड़े हर दिन अपडेट किए जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक अब तक तेईस सौ नियोक्ता ने पोर्टल पर निबंधन कराया है। एक आंकड़े के मुताबिक राज्य में पाँच हज़ार से ज़्यादा नियोक्ता हैं जिनको इस संबंध में जानकारी देनी है। मौसम विभाग के अनुसार 30 मार्च से 1 अप्रैल के बीच मौसम के पुनः सक्रिय होने की संभावना है। इस दौरान अधिकतर क्षेत्रों में हल्के से मध्य स्तर की बारिश होने की आशंका व्यक्त की जा रही है। इस दौरान 5 एमएम से 30 एमएम बारिश के साथ मेघ गर्जन एवं हवा की गति 20 से 30 किलोमीटर रहने की आशंका है। इसके साथ ही कुछ क्षेत्रों पर ओलावृष्टि होने की संभावना है। वहीं 2 अप्रैल के बाद मौसम की गतिविधि सामान्य होने की संभावना है। बता दें जिला कृषि मौसम इकाई के द्वारा किसानों को पुनः सलाह दी जाती है कि वर्तमान में रबी फसल की कटाई का समय है, फसल पक चुकी है तो उसकी कटाई करने एवं कटे हुए फसलों को नमी से बचाने हेतु सुरक्षित स्थान पर भंडारण करने की व्यवस्था करें। Jharkhand के 4345 पंचायतों को आधुनिक सुविधाओं से लैस करेगी सरकार। हेमंत सोरेन सरकार राज्य के सभी पंचायतों को आधुनिक सुविधाओं से लैस करेगी। मुख्यमंत्री के निर्देश पर पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण योजना की रूपरेखा तैयार कर ली गई है। ऐसा कर सरकार ग्रामीण जनता को सरकार द्वारा प्रदत्त सेवाओं एवं योजनाओं का लाभ दिलाना चाहती है। इसके लिए ग्राम पंचायत सचिवालय भवन को आधुनिक तकनीकी एवं न्यूनतम आधारभूत संरचना और सेवा से लैस किया जाएगा। योजना को गति देने के लिए पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण की मंजूरी कैबिनेट से विगत दिनों ही मिल चुकी है। अब राज्य के 4345 पंचायतों को सुदृढ़ीकरण का कार्य जल्द प्रारंभ होगा। बता दें पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण के लिए राज्य सरकार सभी ग्राम पंचायत सचिवालय भवन से पक्की सड़क तक पहुंच पथ सुनिश्चित करेगी।
गुमला के गुफा में नक्सलियों ने छिपा कर रखा था हथियार बरामद। सीआरपीएफ 218 बटालियन द्वारा चलाए गए ऑपरेशन में सुरक्षा बलों को नक्सलियों के खिलाफ सफलता मिली है। गुमला जिला अंतर्गत रायडीह थाना के लुदाम कोठा टोली के पहाड़ के गुफा में छिपा कर रखा हुआ हथियार सुरक्षा बलों ने बरामद कर लिया है। इसमें देसी कट्टा, गोली सहित कई सामान हैं। हालाँकि बरामद सामान भाकपा माओवादी या फिर पीएलएफआई का है, यह स्पष्ट नहीं हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि नक्सलियों ने ही इन हथियारों को छिपा कर रखा था। गुप्त सूचना के आधार पर सीआरपीएफ ने कार्रवाई करते हुए हथियार व गोली बरामद किया है। सीनियर अधिकारियों की कमी से जूझ रही Jharkhand सरकार। Jharkhand में महत्वपूर्ण पदों के लिए सीनियर अधिकारियों का घोर अभाव है। हालात यह है कि जहां प्रधान सचिव स्तर के एक दर्जन अधिकारियों की जरूरत है, वहीं उपलब्ध अधिकारियों की संख्या एक तिहाई के बराबर है। वहीं दो तिहाई रिक्तियों से काम पर असर भी पड़ रहा है। बता दें, राज्य में अब चार प्रधान सचिव स्तर के अधिकारी ही रह गए हैं। इसमें से एक की प्रतिनियुक्ति राजभवन में है। वहीं इस प्रकार महज तीन अधिकारियों से महत्वपूर्ण कार्यों का निष्पादन हो रहा है। दो तिहाई रिक्तियों के कारण काम पर असर पड़ रहा है। वर्तमान में Jharkhand के दर्जनों अधिकारी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर नई दिल्ली में पदस्थापित हैं। प्रधान सचिव रैंक के अधिकारियों की कमी के कारण काम की रफ्तार प्रभावित हो रही है। तूफान प्रभावित राज्य के 22 जिलों में बटे 7.5 करोड़ रुपए। बंगाल की खाड़ी में मई 2021 में आए यास तूफान से Jharkhand को भी भारी नुकसान हुआ था। गिरिडीह और देवघर को छोड़ शेष 22 जिलों में नुकसान हुआ है, जिसके लिए संबंधित जिलों में मुआवजा राशि का वितरण किया गया। तूफान से हुए नुकसान का आकलन कर जिलों से रिपोर्ट मंगाई गई थी। इसके बाद सरकार ने अपने स्तर पर समीक्षा करने के बाद तूफान प्रभावित परिवारों के बीच कुल सात करोड़ संतावन लाख रुपए का भुगतान किया है। इनमें फसल क्षति मद में दो करोड़ तिहत्तर लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ छब्बीस रुपये व क्षतिग्रस्त मकान की मरम्मती मद में तीन करोड़ अड़तालीस लाख इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये दिए गए हैं। बता दें, यास तूफान से सर्वाधिक मकान को नुकसान पश्चिमी सिंहभूम जिले में हुई है, जिसके लिए एक करोड़ तैंतीस लाख बहत्तर हज़ार चार सौ रुपये आवंटित किए गए हैं। संवैधानिक पदों पर नियुक्ति की मांग वाली याचिका पर सरकार से जवाब। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में लोकायुक्त, सूचना आयोग और अन्य संवैधानिक पद पर नियुक्ति की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि पद रिक्त क्यों हैं और कब तक इन पदों पर नियुक्ति की जाएगी। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि यदि सरकार रिक्त पदों को भरने पर निर्णय नहीं लेती है तो अदालत इस पर सरकार को निर्देश जारी करेगी। इस मामले की अगली सुनवाई उन्नीस अप्रैल को होगी। इस संबंध में हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन ने जनहित याचिका दाखिल की है। बता दें, एडवोकेट एसोसिएशन की ओर से पक्ष रखते हुए अधिवक्ता नवीन कुमार ने अदालत को बताया कि राज्य में चार साल से लोकायुक्त, सूचना आयुक्त और पुलिस शिकायत प्राधिकार सहित कई संवैधानिक पद खाली हैं।
उत्पाद विभाग ने भारी मात्रा में बंगाल निर्मित बियर जब्त किया। Jharkhand के हजारीबाग में सहायक आयुक्त के निर्देश पर उत्पाद विभाग ने शहर के कोर्रा, लाखे, मटवारी और पतरातू और बड़का गांव में अवैध शराब के खिलाफ अभियान चला रखा है। इसी कड़ी में बुधवार को भारी मात्रा में बंगाल निर्मित बियर, देसी शराब तथा जावा महुआ बरामद किया है। शहरी क्षेत्र में जितेंद्र कुमार सिंह तथा बड़का गांव में दरोगा प्रकाश कुमार मिश्रा ने छापेमारी की है। शहरी क्षेत्र में इस छापेमारी अभियान के दौरान छह लोगों पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। वहीं 500 लीटर देसी महुआ चुआई शराब तथा 2000 किलो जावा महुआ बरामद किया गया है। स्वच्छता जागरूकता के नाम मशाल जुलूस पर सवार। Ranchi नगर निगम की ओर से स्वच्छ उत्सव कार्यक्रम 2023 के तहत बुधवार को मशाल जुलूस निकाला गया। इसका उद्देश्य Ranchi शहर को सुंदर और स्वच्छ रखने के प्रति लोगों को जागरूक करना था, लेकिन इस जुलूस के माध्यम से निगम खुद प्रदूषण फैला रहा था, जिस पर सवाल खड़ा होना लाजिम है। निगम ने प्रदूषण फैलाकर Ranchi के लोगों के बीच स्वच्छता का संदेश दिया। बता दें, Ranchi विश्वविद्यालय के भूगर्भ शास्त्र के प्रोफेसर और पर्यावरणविद डॉक्टर नीतीश प्रियदर्शनी ने कहा है कि पहले से ही Ranchi में वायु प्रदूषण बढ़ रहा है। ऐसे में स्वच्छता जागरूकता के नाम मशाल जुलूस निकालने की जगह निगम को कुछ और सोचना चाहिए था। नुक्कड़ नाटक, बिना प्रदूषण वाले एलईडी लाइट या कोई अन्य प्रदूषण की संसाधनों का इस्तेमाल किया जा सकता था। Ranchi के डोरंडा ओवरब्रिज से नहीं जुटेंगे रामनवमी शोभा यात्रा के बड़े वाहन। गुरुवार को राजधानी Ranchi में रामनवमी की भव्य शोभा यात्रा की तैयारी की गई है। Ranchi स्थित सभी अखाड़े बेहतरीन शोभा यात्रा निकालने के लिए अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दे चुके हैं। वहीं Ranchi एसएसपी की अगुवाई में पुलिस की टीम हर हाल में पर्व को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराने के लिए कमर कस चुकी है। पूजा समितियों के द्वारा पुलिस से शोभा यात्रा को लेकर कुछ अपील की गई थी, उसे भी मान लिया गया है। बता दें, राज्य भर में रामनवमी की शोभा यात्रा गुरुवार को निकाली जाएगी। इसको लेकर सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। शोभा यात्रा को लेकर ट्रैफिक रूट में बदलाव तो किया गया है, साथ ही डोरंडा ओवरब्रिज पर शोभा यात्रा में शामिल भारी वाहनों के प्रवेश पर भी रोक लगा दी गई है। केंद्र ने भूइहर मुंडा जाति को आदिवासी मानने से किया इनकार। केंद्र सरकार ने Jharkhand की भूइहर मुंडा जाति को बाभन मानते हुए आदिवासियों की सूची में शामिल करने से इनकार कर दिया है। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने राज्य सरकार के प्रस्ताव को यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया है कि इसमें भूइहर मुंडा जाति के मूल और समकालीन जनजातीय विशेषताओं के साथ अन्य बिंदुओं का उल्लेख नहीं किया गया है। भारत सरकार के जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने 20 मार्च 2023 को इससे संबंधित सूचना राज्य सरकार को भेज दी है। Jharkhand सरकार ने भूइहर मुंडा जाति को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने की अनुशंसा जनजातीय मामलों के मंत्रालय से की थी। राज्य सरकार की ओर से भेजे गए प्रस्ताव में भूइहर मुंडा को मुंडा जनजाति की उपजाति बताया गया था। राज्य सरकार ने अपने प्रस्ताव के पक्ष में कई पुस्तकों सहित अन्य दस्तावेज का हवाला दिया था।
रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान एक बजे से दस बजे शाम तक बिजली रहेगी गुल। रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान राजधानी में दोपहर बाद सभी इलाकों में बिजली आपूर्ति यात्रा के लौटने तक बंद रहेंगी। इस दौरान हटिया ग्रिड में उपकरणों को बदलने और उसकी मरम्मत के लिए गुरुवार को मेगा पावर ब्लॉक भी लिया जाएगा। ग्रिड के 50 एमवीए के पावर ट्रांसफार्मर से सप्लाई करीब नौ घंटे एक बजे से लेकर दस बजे तक बंद रहेगी। इस दौरान हटिया वन ग्रिड के 132 एवं 33 केवी हाल्फ मेन बस के आइसोलेटर में मरम्मत का काम किया जाएगा। बता दें, शोभा यात्रा के दौरान बिजली समस्या की शिकायत दर्ज कराने के लिए अभियंताओं को अलर्ट जारी किया गया है। शोभा यात्रा के दौरान अखाड़ा समितियों के साथ ही आम लोग बिजली की समस्या आने पर दिए गए नंबर पर शिकायत कर सकते हैं। श्रद्धालुओं को मुफ्त घर तक छोड़ेगा निगम। रामनवमी शोभा यात्रा को लेकर ट्रैफिक पुलिस ने रूट जारी कर दिया है। दिन के एक बजे के बाद से मेन रोड में प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। एसएसपी आवास चौक से कचहरी चौक, शहीद चौक, अपर बाजार से शहीद चौक, जाकिर हुसैन पार्क से कमिश्नर चौक, चढ़ी तालाब से अल्बर्ट एका चौक, चर्च रोड से मेन रोड, वूल हाउस के पास से मेन रोड की तरफ, पुरुलिया रोड से सर्जना चौक की तरफ, विष्णु सिनेमा मार्ग से पश्चिमी अपर बाजार से टैक्सी स्टैंड की ओर वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। नाबार्ड ने Jharkhand के लिए बनाई तैंतालीस हजार करोड़ की क्रेडिट योजना। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने बुधवार को Jharkhand मंत्रालय सभागार में स्टेट क्रेडिट सेमिनार का आयोजन किया। इस दौरान नाबार्ड ने वर्ष 2023-24 में Jharkhand के लिए तैंतालीस हज़ार सात सौ पच्चीस करोड़ रुपए की राज्य क्रेडिट योजना प्रस्तुत की है। यह वित्तीय वर्ष 2022-23 के चौंतीस हज़ार चार सौ अंठावन करोड़ रुपए से करीब बानवे सौ सड़सठ करोड़ ज़्यादा है। कार्यक्रम का थीम राज्य बजट का क्रेडिट प्लान के साथ प्रसार रखा गया था। इस मौके पर नाबार्ड के सीजीएम एम एस राव ने स्टेट क्रेडिट सेमिनार के महत्व और उद्देश्य पर प्रकाश डाला। उन्होंने किसानों के लाभ के लिए राज्य में अधिक किसान उत्पादक संगठनों के गठन तथा उनके द्वारा हाईटेक कृषि अपनाने पर जोर दिया है। गुमला के अंजना धाम में मां अंजनी की गोद में है हनुमान जी। श्री राम भक्त हनुमान का जन्म Jharkhand के उग्रवाद प्रभावित गुमला जिले से 20 किलोमीटर दूर अंजना धाम में हुआ था। सबसे आश्चर्य की बात यह है कि भगवान हनुमान के जन्म स्थली के अलावा गुमला जिले के पालकोट प्रखंड में बाली और सुग्रीव का भी राज था। यहाँ तक कि सबरी आश्रम भी यही है, जहाँ माता सबरी ने भगवान राम और लक्ष्मण को जूठे बेर खिलाई थी। परंपरापुर सरोवर भी यही है।
जहां भगवान राम अपने भाई लक्ष्मण के साथ रुक कर स्नान किए थे। बता दें, जनश्रुति के अनुसार भगवान हनुमान के जन्म व उससे जुड़े इतिहास की पूरी कहानी इस प्रकार है। अंजना गांव जो जंगल और पहाड़ों से घिरा है, अंजन एक अति प्राचीन धार्मिक स्थल है। पहाड़ की चोटी स्थित गुफा में माता अंजनी के गर्भ से भगवान हनुमान का जन्म हुआ था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.